राची की बढ़ती आबादी के साथ ही ट्रैफिक जाम की समस्या भी शुरू हो गई है इसे दूर करने के लिए रगुवर सरकार ने एलिवेटेड रोड और फ्लाई ओवर बनाने का फैसला किया है एलिवेटेड रोड जाकिर हुसेन पार्क से पिसका मोर तक जाएगी राजधानी राची में बढ़ती आबादी के बीच गाड़ियों की संख्या भी बढ़ रही है जिसका आसर शहर की यातायात विवस्था पर पढ़ रहा है ट्राफिक विवस्था को आसान बनाने के लिए राची शहर को शीगर ही एलिवेटेड रोड की सुविधा मिलने वाली है ये एलिवेटेड रोड जाकिर हुसेन पार्क से पिसका मोर तक जाएगी जहां से ये दो हिस्सों में बढ़ जाएगी एक हिस्सा पिसका मोर से आयाएटी बस स्टैंड तक जाएगा जिससे सड़क पर जाम की स्थिति उत्पन नहीं होगी सिंगल पिलर पर फ्लाय ओवर का निर्माण होगा सरकार के इस फैसले का आम लोग स्वागत कर रहे हैं जो कि जो वहां जाते हैं जो पर फ्लाय ओवर के रूप में बनाया गए फूफर जो सफ़क तक जाने वाली फ्लाय ओवर की लंबाई 600 मीटर होगी जमीन अधिगरण की प्रकिरिया शुरू हो गई है इसके निर्माण में कुल 135 दशमल नोदो डिस्मिल जमीन का अधिगरण होगा एलिविटिट रोड और फ्लाय ओवर बनाने से राजधानी वासियों को जाम से मुक्ति मिलेगी रखुबर सरकार की प्रयास से जहारखंड विकास की रहा पर है एलिविटिड रोड और फ्लाय ओवर बनने से राची शहर स्मार्ट सिटी की दोड में आगे निकल जाएगा बियो रिपोर्ट जी मीडिया